पूर्च रिष्ट विद्ध दूर्च में बिद्ध नेलु देसाई हूं, मैं एक चाइड निरोलोजिस्ट हूं और पीडी हिंतुचाओं हुआज इस वीडियो में मैं आपको मिर्गी से संबंदित कुछ प्रश्ण का उत्तर देना चाहूंगी और कुछ शंकाओं का निराकर चाहूंगी मिर्गी और मिर्गी का दोरा क्या होता है रिरी जो है मिर्गी की बिमारी उसको बोला जाता है इसमें ईपिशे ही करAND के दोरे आए और फैक था से जादा मिर्गी जादा है तिब के बोला जाता हुआ है तथ मम्स्पिशे हैं conclusions คguard आएब सकते हैं म%, पंद होता है, सकते हो सहर चुडुंध क्यूंद 수밖에 पत्रड़ मैं इसकी कूछ पास होता है जिसको हम देखते हैं मिर्गी के दौरे की तारा जैसे मेर्गी पॉर्कार कोई पत्रड़ मैं होते हैं जिसके बारे में जानकारी रहती है वो ऐसा प्रकार रहता है जिसको हम Generalized Tonic-Lonic Convergence इसमें जो पेशेंट हैं उसके हाथ पर सब्धाइब हो जाते हैं फिर जटका लेता है आंके उपर चड़ जाती हैं जानकारी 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 जानकार इसे सुबार मैं बच्चों में एक ही साई जटका आना एक साईट मूव घुमा लेना, आंसे घुमा लेनी यह सब भी जटकों के प्रतों होते है विबन बॉक्तों जटकों के घुमा एंपिलेप्सीë होती है इसके सवायं कुछ हम प्रेर प्रगार की बीदाए है Benarा कि अजो गिर जाना विक बिना किसी कारण गिर जाना फिर चुछ पेट दुखने के बाद लुटी होना विक बीदा दुखने के बाद बाद ऊल्टा होना बच्शेंस यह फित होती है मिर्गी के कारण क्या हो? मिर्गी के प्रकार विभन है, मिर्गी के कारण भी विभन है जो कुछ कॉमन कारण हम बच्चों में देखते हैं अगर ब्रेन में किसी प्रकार की इंजरी हुए जैसे जनम पे बच्चा रोया नहीं उसको oxygen कम मिला, उसे कुछ दाग आ गया है, या फिर जैसे शुगर कम हो गया, उसमें कुछ दाग आ गया ब्रेन में, ये प्रकार का जो कुछ भी कारण से अगर ब्रेन में दाग आ गया, या फिर कोई infection हुआ, या ट्यूमर हुआ, या कभी-कभी लखवे का असर आया, पर ये developmental fits रहती है, एज के हिसाब से आती है, और एज के हिसाब से निकल जाती है, उसमें हमेशा आपको कारण नहीं रहता, कुछ है उसमें जिसमें ठोड़ा genetic tendency रहती है, फैमिली में रन करती है, hereditary कुछ जीन्स भी रहते हैं, जो की well described है, epilepsy से, जिसके कारण भी ऐसी fits का दोरा आता है, कभी-कभी जो brain का structure है, वो बराबर से बना नहीं रहता किसी कारण से, तो structure में जो खराबी रहती है, उसके कारण भी मिल्गी के दोरे आ सकते हैं, किसी को कभी जादा चोट लग गई, head injury हो गई, उसके से कुछ दाव आ गए बेरे में, उसके कारण भी मिल्ग का दोरा आ सकता है, सबसे कॉमन कारण जो बोलेंगे यह है कि मिल्गी की दवा भूल जाना, अगर दवा बराबर से नहीं ली है, तो उसमें फिट आने की चांसे से, इसके सिवाए अगर रात को नीन बराबर नहीं हुई, अगर बीमार है पेशेंट, अगर बुखार है, कभ कभी-कभी रात को नीन अच्छे से नहीं, बहुत जादा एक्जर्शन और थकान हुई है, मानसिक तनाव है बहुत जादा किसी प्रकार का, उसके कारण फिट का दोरा आ सकता है, कभी-कभी जो कुछ लोगों को फोटो सेंसेटिव एपिलेप्सी होती है, जिसमें जैसे कि प्रकार को जान आसादा है जोंगे जोगन deeper के वीडियोगेद प्रकार आसकता है इसके सवाए बहुत जोनों को जैसे बहुत जऴ जादाना कंज है, या कभी-कभी चुछ अफोटуждवाएं शभी जोटोषंग है, मिर्गी का दृट निढ़ 우리asan मिर्गी के निदान के लिए सबसे पहला जरूरी पॉइंट है एक गुड हिस्ट्री जो पेशन्ट या उसके जो केर टेकर्स हैं जो जिससे हमको जो डिस्क्रिप्शन मिलता है कि क्या हुआ एक्जाटली जो पच्चे को या पेशन्ट को मिर्गी के आटाइक के दौरां क्या ह हुआ उससे हमको क्लिर्डी समस्ता है कि पहले कि यह मिल्गी है यह मिल्गी छोड़की कुछ और चीज है फिर एक बार हमको कर्विन्स हो जाता है कि यह मिल्गी का दौरा ही है उसके बाद हम लोग कभी कुछ ब्लड टेस्स होलते हैं छोटे बच्चे में शुगर की जैसे Electro Encephalogram बहते हैं जो की एक test है जिससे हम brain की waves record करते हैं इससे कुछ pain नहीं होती है कुछ दुखता नहीं है खाली कुछ sticker लगा Caseleo's लगाए जाते हैं सिरफे और उसमें जो waves record की जाती है उससे हमको समस्ता है की इस-patient को मिल्की की आने की tendency है कि नहीं इसके इस्पाई Neuro Imaging in the form of MRI, brain का MRI की जरूरत पर सकती है ये लिखने के लिए कि ब्रेन के structure में कुछ खराबी तो नहीं है जिसके कारण ये फिट सारी है तो ये ती-चार चीजे हैं जो हमको confirm करने के लिए कि पहले मिर्गी की बिमारी है कि लिए हो सबसे जरूरी है मिर्गी कारण क्या है उसके लिए कभी-ब्रेन की जरूरत लग सकती है मिर्गी का उप्चार के से किया जाता है मिर्गी का उप्चार के लिए जो में चीज है वो दवाय है मिर्गी की जो दवाएं या anti-aconversions या anti-apleptic drugs है तो वो एक main जो base रहता है मिर्गी के treatment का वो है fit की दवाएं Almost 70-80% में दवाओं से ही मिर्गी कंट्रोल में आ जाती है कुछ cases हैं जो एक दवा से नहीं काम करते तब हमको 2-3 या कभी 4 दवाएं देनी पढ़ती है combination में दवाएं देनी पढ़ती है जिन लोग को दवाएं काम नहीं करती कभी-कभी हमको उनको एक special प्रकार की diet जिसको हम ketogenic diet बोलते हैं जिससे body में ketones का प्रमान बढ़ जाता है और ये ketones जो हैं fit की दवाओं की तरह ही काम करते हैं और fits को कम करते हैं तो कुछ लोगों को हमको diet देर के फायदा होता है और कुछ एक group ऐसा भी है मिर्गी के patient को जिनको हमको operation करके कुछ प्रकार की surgery करके भी जड़ से मिर्गी की बिमारी को control किया जा सकता है और इसको हम epilepsy surgery बोलते हैं ये एक लंबा procedure है उसके पहले हमको बहुत तपास करनी पड़ती है चांफर्ण करना पड़ता है कि ये operation करके ये completely cure होगा कि नहीं और operation के बाद बच्चे को कुछ तकलीफ तो नहीं हो जाएगी कोई प्रकार की कभी तो नहीं हो जाएगी तो ये में दवाई, डाएट और सर्जरी ये तीन में ट्रीटमेंट बोल सकते हैं जो मिर्गी के लिए उपलब्द रहते हैं इसके सभाई कुछ अल्टरेटिव मेडिसिंस भी हैं जो हम लोग फिलाल तो इतना यूज नहीं करते हैं पर ये में ग्रूप्स हैं जो हम यूज करते हैं क्या मिर्गी रोदी उपचार जिवन बर लेना पड़ता है और मिर्गी के विमारी ठीक हो सकती है इसा बिल्कुल नहीं है कि मिर्गी का इलाज पूरा जिंदगी बढ़ लेना पड़ता है जनरली जो है तो से तीन वर्ष बच्चों में जिनमें दस साल से पहले ये मिर्गी की बिमारी शिरूप की है और जिसमें MRI कुछ कराबी नहीं है जिसको हम गुड़ एपिलेप्सी बोलते हैं ये जो है दो या तीन साल दवाएं दी उसके बाद हम लोग दवा बंद कर सकते हैं और बच्चों को अगर फिट नहीं आई अच्छा कंट्रोल रहा तो दवाएं पूरी तरह से बंद हो सकती है और आगे जिन्दक भी उनको वापिस कभी दौरा भी नहीं आएगा ऐसा भी होता है कुछ प्रतिशक से 20-30% है जिनकी फिट्स थोड़ी ज़्यादा दिफिकल्ट होती है कंट्रोल करने का इनमें एक दो दवाएं से फायदा नहीं होता ज़्यादा दवाएं देनी पड़ती है और इसमें दिमाग पे भी थोड़ा भुद्धी पे असर कभी-कभी आता है तो ये लोगों में कुछ गुरूप है जिसको हमको थोड़ा जादा साल तक या कभी-कभी पूरी लाइफ भी दवाएं देनी पड़ सकती है तो ये ही जो सेम आंसर है कि कुछ 70-80% में कुप्लेटली क्यूर हो जाती है और दवाएं भी बंद हो जाती है और फिर का दौरे भी नहीं आते बच-कुछ 1-3 है समझ लिए 30% में क्यूर कंप्लीट नहीं होता क्या मरगी घरस्त बच्चों की बुद्धी मंद हो जाती है क्या मिर्गी घरस्त बच्चों की बुद्धी मंद नहीं होती है ऐसा और है कुछ प्रतिशत है जो difficult है एक इसको कंड्रोल करने में बहुत तक्लीफ हुई है या पहले से हैं बंद done अभी हैं उन केसेसे हो सकता हैं वु्द्धी मंदू कर मैजॉरिटी में असा नहीं होता थोड़ा टेंपरी बहेवियाद पर्ढ़ं, टेंपररी पढ़ाई, प्रावल मिर्गी कर पर्राइट या मिर्गी की दुवाओं के कारण आपिर्ण कारण आते हैं पर मेजॉरिटी में मिर्गी की बुद्धी मंद हो जाती है, जिस मिर्गी के का राद है, क्या मिर्गी छूने से या खासने से फैलती है, जिस मिर्गी की बीमारी छू लेने से या खासने से नहीं फैलती है, जिस कुछ भी ऐसा नहीं कि एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट में फैल जाये, कैसे जिए, क्या करें और क्या ना करें? मिर्गी के सभी पेशिंस तो मुझे जानकरी देना जरूरी है कि आप अपनी दवाएं टाइम पे लीजे, भूलिये मत, अगर कुछ अलाम रखिए, कहीं ऐसी जगे रखिए, जिए आपको तुरंत याद आजाए कि ये टाइम है दवा लेने का, कुछ अलाम लगा के रखिए कि वह ये टाइम पे आपको दवा देने का है, खतम होने के एक तो हफ्ते पहले ही स्टॉक लाके रखिए कि अचानक खतम न हो जाए क्योंकि दवा नहीं ली तो मिल्गी का दौरा आने के चांस से, दूसरा जो है दवा अचानक कभी भी बंद न करें, डॉक्टर की सला के सिवाए दवा चेंज मत करें, जितना हो सके एक ब्रैंड से दूसरा ब्रैंड भी ना चेंज करें, फिर टाइम पे दवाए लेने के सिवाए आपकी नीध होना चलूरी है, बराबर से आट गंटे की नीध होनी चाहिए, जितना हो सके लेट नाइट या अलकोहॉल या ऐसा इसको कंट्रोल में रखिए, अगर आपको टीवी देखने से या विडियो गेम से आती है फिट्स, तो ये इसका रिस्ट्रिक्टेट रखिए या ये जब करें तो उसमें चश्मा लगाके करिए, इसके सिवाए, मिल्की का जब दौरा आया, तब क्या प्रणने के हिरूरत है, ये जानकारी पेशेंट के रिलेटेव या फ्रेंड्स के लिए है, उस समें खबराईए मन, पैनिक होने से कुछ नहीं होने वाला, मिल्की के दौरे में किसी के जान नहीं जाती है, आप उस समय बचे को या पेशेंट को एक बाजू तर्न करके रखे, उस समय कुछ मूआ मन डालीए, कुछ पानी है या दौय है, उस समय दवा या मूँ मूआ कुछ भी मन डालीए, आप वेट करिए उस समय उसके कुछ आचुबा जो जैसे कहीं बेट पे होगा गिरने की डर होगी तो उसको जमीन पर रख के रखिए उस समय कपड़े बगरे लूज कर दीजे कुछ चोट लगने लाएं कुछ ऐसी चीजे होगी जो आज बाज उसको चोट लग सकती है जटको के कारण तो वो हटा दीजे फिर आप टाइम करिये फिट कितनी देटर चल रही है अगर दो तीन मिनिट हो गए और फिट बंद नहीं होई तो एमर्जेंसी स्प्रे है जो हम आपको देते हैं जनरली डॉक्तर लोग आपको आपको एमर्जेंसी स्प्रे देते हैं आप में जालने के लिए तो वो यूस कर सकते हैं वो यूस करने से भी अगर फिट नहीं बंद ओती है और पाछ मिनिट हो गए है तो इस सीवाह अगर फिट के दोरान को चोट लग और गया गिर गया फ्राक्चर वगए ऐसा लग रग गंदे तक भोश में नहीं आया, कुछ एक साइट कमजोर पढ़ गही है, लगवा जैसा लग रहा है, ऐसा कुछ भी सिंटम्स आपको लगा, तो हॉस्पिटर लेके चाहिए उसको, इसके सिवाय ज़लूरी है, इसके स्कूल में इंफॉर्म करना कि बच्चे को मिल्गी की विमारी है, या फिर वो डेकेर में चाहता है, जहां बेवे जितने भी पॉइंट आफ कॉंटाइक्ट है बच्चे के, उनको पता रहना चाहिए कि बच्चे को यह विमारी है, इसकी यह दवा चालू है, अगर एक दो स्कूल में देना है तो वो टीचर को इंफॉर्म करके रखी, एमर्जेंसी स्प्रे उसके बैग में हमिशा रखी, कि बाइचांस दोरा कभी स्कूल में या खेलते हुए हा गया तो वो टीचर वो यूज कर सके, इसके सिवाए उनको जानकारी देनी चाहिए कि अगर फिट के पेशन्स को हम अडवाइस ये भी करते हैं कि आपका फिट का चैलेंडर, एक रिकॉर्ड रखी, कि फिट कब आई, उस समय कुछ ऐसा सिचुएशन था जिसमें ये ट्रिगर हुई, तो उससे आपको जानकारी मिलेगी और आपके डॉक्टर को भी समझने को जरूरी इतना याद रखिए कि फिट के पेशन्स नॉर्मल है, ये एक नॉर्मल जिंदगी जी सकते हैं, नॉर्मल लोगों जैसे शादी हो सकती है, बच्चे हो सकते हैं, और कोई खिबराने की बात नहीं है, ये मेजॉरिटी केसे में टोटली ट्रीटेबल है, अग अग दे सेम टा कर देते हैं, ऐसे कोही रिस्ट्रिक्शन की जरूरत नहीं है, नॉर्मल जिंदगी रखिए जितना बच्चे को आगम निर्बर्ग स्रिस्पॉंसिबल रखेंगे, उसको इंवल्व रखेंगे, उतना उसको नहीं लगएगा कि ये कुछ बिमारी है उसको, जितना हो सके नॉ मिर्गी के सब मरीजों को मैं ये संदेश देना चाहूंगी कि आप घबराये मत, मिर्गी एक कॉमन बिमारी है, बहुत महापुरुशों को भी इसका असर हुआ है, जॉन्टी रोड्स, ऐलेक्जांडर दे ग्रेड, जूलियस सीजर, ये सब मिर्गी के मरीज थे, और इससे इनका महनता में कुछ कमी नहीं आई और ये ट्रीटिबल है, मैजॉर्टी केसिस में जड़ से निकल जाती है, मिर्गी के पेशन्स एक नॉर्मल जिन्दगी जी सकते हैं